ब्रॉट टी यू बाई प्रोबो ऐसे ही हां और ना का गेम है प्रोबो तपार अफ येस और नो बहुत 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 फाकत अब सभी का स्पोर्ट्स तक में आस्ट्रेलिया की टीम बॉर्डर कावस का ट्रॉफी के लिए पूरी तरीके से तयार हो रही होगी क्योंकि उनको भी पता है कि इंडिया के खिलाफ मुकाबला आसान नहीं होने वाला है क्योंकि पिछले दो सीरीज अपने घर में ऑस्ट्रेलिया हार चुका है भारत में भी वो आया तो हार चुका है यानि कि चार बार पिछले बॉर्डर गावस का टॉफी में भारत को ही जीत मिली है तो आस्टेलिया के उपर है प्रेशर बहुत जादा आस्टेलिया अपनी तैयारी कर रहा है लेकिन भारत के खिलाब मुकाबला इतना असान तो होने वाला है नहीं ये बात उन्हें भी पता है और उपर से जब उनका एक इंपोर्टेन खिलाड़ी इस सीरीज में शायद ना खेल पाए तो उनके लिए चिंता और ज्यादा बढ़ जाएगी अब आप सोच रहे होगे कि कौन सा खिलाड़ी है जिसके बारे में बात की जा रही है वो इस सीरीज से भार हो सकता है दरसल हम बात कर रहे हैं कैमरों ग्रीन की कैमरों ग्रीन ऑल राउंडर उनको इंजरी है और खबरे ये भी आ रही है कि वो फिट हो सकते हैं सीरीज से पह वो आ जाएंगे बाकी मुकाबलों के लिए कुछ रिपोर्ट्स यह कह रही है कि कैमरोन ग्रीन जो है वो एस अ प्योर बैटर ही खेलते हुए नजर आएंगे वो गेनबाजी नहीं करेंगे बॉर्डर गावस का ट्रॉफी में तो ऑस्टेलिया के ऑल राउंडर कैमरोन ग्रीन का बॉर्डर गावस का ट्रॉफी में हिस्सा लेना मुश्किल लग रहा है दरसल ग्रीन जो है वो इंजरी के चलते हैं और उसे पूरे समर सीजन से बाहर हो सकते हैं लेकिन जो कई सारी रिपोर्ट्स आप सुन रहे हैं वो क्या सही है ग्रीन को लेकर क्या है कि वो एक मैच स खेल लेंगे क्योंकि पांच मैचों की टेस्ट सीरीज है और कैमरून ग्रीन ऑस्ट्रेलिया के लिए इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है और पहले खबरे आ रही थी कैमरून ग्रीन फुल टाइम बैटर के टॉर पर बॉर्डर गावस का टॉफी में खेल सकते हैं लेकिन गेन अभी आगे चलेगी वो जूज रहे हैं चोट से अगर वो फिटनेस की तरफ आगे जाते हैं जब पूरी तरह से रिकावर होएंगे तब तक गावस का टॉफी पूरी निकल जाएगी यानि कि उनके पास फिट होने के लिए अभी समय है वो इतनी जल्दी फिट नहीं हो पा हुए रखी है और माना यह भी जा रहा है कि केमरोन ग्रीन के पास सर्जरी ही जो है वो एक मात्र विकल्प के रॉप मेर दिखाई दे रही है बता दे कि ऑस्ट्रेलिया और इंग्लेंड के बीच सेतंबर में वन डे सीरीज खेली गई थी इस सीरीज के पहले दो मैच में ग् की है लेकिन ऐसा अब लग नीरा की वो बिना सर्जरी ठीक हो पाएंगे और ऐसे में अगर उनकी सर्जरी हो जाती है तो टेस्स से बाहर हो सकते हैं और जो बाते चल रही थी कि वह एज़ा प्योर बैटर खेल सकते हैं तो अगर सर्जरी नहीं हुई थोड़ा सा वक्त लगा तो मेबी वो सीरीज में आपको एज़ प्योर बैटर खेलते वे दिखाई दे सकते हैं या मेबी एक टेस्ट मैच मिस कर सकते हैं लेकिन अगर सर्जरी हो गई तो फिर कैमरून गरीन के लिए खेलना मुश्किल हो जाएगा तो कैमरून गर ऑस्टेलिया को अपने प्लान में changes करना पड़ सकता है क्योंकि बहुत सारे reports उनके batting को लेकर भी आ रहे थी कि उन्हें open कराया जा सकता है इस्टेविसमित वापस 4 नंबर पर आ सकते हैं अलागि अभी क्या है उसमें पुक्ता जानकारी इसका पता नहीं और जब स्पोर्ट्स तक का टलिग्रैम चैनल जहां experts देंगे आपको fantasy picks, मिलेगा exclusive content और सबसे तेज updates अपने गेम का लेवल बढ़ाई को सिर्बासिफ स्पोर्ट्स तक के साथ